धन्यवाद, नमस्कार। आप स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे और नए साल की हार्दिक शुभकामनाएं आपके लिए। ईश्वर ने आपको जीवन दिया है हर्ष, उल्लास और आनंद करने के लिए। और ईश्वर के नाम से जब हम उस आनंद को, सुख का, शांति को, उल्लास को, हर्ष को, उन्नति तरक्की को जो है ईश्वर के रूप से ग्रहण करते हैं तो हमारे जीवन में अपार सुख होता है ना। तो इसके लिए हम धन्यवाद करते हैं। happy new year, नए साल की शुभकामनाएं आपके। ईश्वर आपको, जिसने आपको जीवन दिया है, वो सुख और शांति और आनंद भी दे, आपकी सुरक्षा हर जगह, हर घड़ी, हर समय। मैं दाऊद के घराने की कुंजी उसके कंधे पे रखूंगा और वह खोलेगा और कोई बंद न कर सकेगा, वह बंद करेगा और कोई खोल न सकेगा। यशायाह अठारह अठारह, मैं तुमसे सच कहता हूँ, जो कुछ तुम पृथ्वी पर बांधोगे वह स्वर्ग में बंधेगा और जो कुछ तुम पृथ्वी पर खोलोगे वो स्वर्ग में खुलेगा। मत्ती दस उन्नीस में, देखो मैंने तुम्हें सांपों और बिच्छुओं पर रौंदने का और शत्रु की सारी सामर्थ्य पर अधिकार दिया है और किसी वस्तु से तुम्हें कुछ हानि न होगी। लूका इक्यावन दस, सुन मैंने आज तुझे आज के दिन तुझे जातियों और राज्यों पर अधिकारी ठहराया है, उन्हें गिराने और ढा देने के लिए, नाश करने और काट डालने के लिए, या उन्हें बनाने और रोपने के लिए। यिर्मयाह एक दस, यदि आप एक सच्चा जीवन जीना चाहते हो, पवित्रताई, खराई है ना, और ईमानदारी भराना, जो मसीह यीशु ने है ना, यीशु ने जिया ना, जीवन चाल चलन, आशीष, बरकत, छुटकारा, चंगाई, सामर्थ्य, ताकत, अभिषेक, वरदान, उपवास और परमेश्वर की सारी भरपूरी, अर्थात गंभीरता और अंत समय की चेतावनी आदि। तो ये परमेश्वर के वचन है। और परमेश्वर ने बोला है कि मेरा वचन कभी न टलेगा। पृथ्वी और आकाश टल जाएंगे पर परमेश्वर का वचन नहीं टलेगा। विश्वास के साथ ना जो इन वचनों को ग्रहण करता है उसके जीवन में आनंद और सुख और समृद्धि और परमेश्वर कार्य करना शुरू कर देता है ना। परम ज्योति ना, जो ज्योति हमें क्या देती है, शक्ति देती है। हर एक उस काम को हम कर सकते हैं जिसकी शक्ति परमेश्वर हमें देती है ना। वो ज्योति, वो निराकार जो ज्योति स्वरूप है और सबकी सब में, सब प्राणियों में विद्यमान है। और मनुष्य में बुद्धि का उसने विकास किया और आज जब मनुष्य बुद्धि विकास से डेवलप हुआ है ना, तो आज ईश्वर के ये अदृश्य गुण ना, अदृश्य गुण जो है उनके हृदय में ना, स्वर्गीय वस्तुएँ है ना, अदृश्य गुण क्या, पवित्रताई, खराई, सच्चाई, ईमानदारी है ना, परमेश्वर के गुण है ना। और सचमुच जो परमेश्वर को अंग संग मानता है, ऐसा स्वीकार करता है है ना, <clears throat> उसे अपने जीवन में तो वो परमेश्वर की चिन्ह चमत्कार अपने जीवन में होते देखता है ना। परमेश्वर ने बोला भी, तू मेरा कहना मान, मेरे वचनों को सर माथे रख और देख मैं परमेश्वर हूँ और मैं तेरे साथ अपनी वाचा बांधता हूँ, तू सिद्ध होते जा और मैं तुझे संसार में सबसे ऊपर टॉप में, क्योंकि तेरा स्वर्गीय पिता सबसे टॉप में है ना, ऊंचे स्थानों पे है ना, और मजबूत चट्टान पे तुझे विश्वास के साथ दृढ़ करेगा, है ना। तो धन्यवाद वचन कि मैं तुम्हें सच कहता हूँ, मैं तुम्हें सच कहता हूँ, जो कुछ तुम पृथ्वी पर बांधोगे वह स्वर्ग में बंधेगा और जो कुछ तुम पृथ्वी पर खोलोगे वह स्वर्ग में खुलेगा। सचमुच ईश्वर के ये वचन है ना। आत्मिक गुरु ने कहा कि मनुष्य रोटी से नहीं बल्कि हर एक उस वचन से जिंदा और जीवित रहेगा जो ईश्वर परमात्मा के, परमेश्वर पिता के, मेरे पिता के मुंह से निकला है ना, और मैं उन वचनों पर चलता हूँ, है ना, और मेरी सुरक्षा मेरा परमेश्वर करेगा ना, मेरा पिता करेगा, क्योंकि पिता ने वचन दिया है। स्वर्ग और पृथ्वी को बनाने वाले ने वचन दिया है, तारों को, आकाश मंडल को स्थिर किया है, वचन दिया है ना, परमेश्वर का वचन है। पृथ्वी और आकाश टल जाएंगी मगर परमेश्वर का वचन नहीं टलेगा ना। और जो इस सच इस पे विश्वास करता है, इस पे मन लगाता है और परमेश्वर का आदर सम्मान नित्य विनती प्रार्थना करना करता है ईश्वर के नाम से, उस निराकार ज्योति के नाम से, सत्य वचन जब उसके हृदय, मनुष्य के दो जन्म होते हैं, है ना, एक तो माँ के गर्भ से होता है ना, और एक आत्मा से होता है ना, परमेश्वर द्वारा ना। क्योंकि परमेश्वर जब हम जो है पाप में जन्मे ना, क्योंकि हमारे जो पूर्वज है ना पापमय है ना हो गए, और पाप में हमारा जीवन, एक छोटा बच्चा होता है उसे कोई नहीं सिखाता ना चोरी करना, झूठ बोलना, है ना, छल कपट करना नहीं सिखाता कोई उसे, मगर क्या है वो ऑटोमेटिक कर लेता। क्यों? क्योंकि वो उसे पाप में मिला है, विरासत में मिला है ना, क्योंकि उसकी माँ ने पाप किया था, उसके पुरानों ने पाप किया था, उसके माँ बाप भी पाप में जन्मे और वो भी पाप में जन्मा, तो पीढ़ी दर पीढ़ी ये होता रहा है ना। और जब ईश्वर आता है, है ना, ईश्वर का ज्ञान समझ में आता है ना, पवित्र ज्ञान है ना, एक तो पाप में जिया और दूसरा होता है पवित्र में ना। जब दूसरा ज्ञान होता है, है ना, तो उसमें सच्चाई, खराई, ईमानदारी, पवित्रताई परमेश्वर द्वारा आती है। क्योंकि चुनता कौन है? हमारा पिता। पाप भी है और पुण्य भी है। पहला वाला बट पाप में हुआ और दूसरा वाला पवित्र में ना। और आज हम दूसरे की जब हम बाट जोते हैं ना और उस बात को सत्य सनातन मानते हैं तो हमारे जीवन में सत्य प्रकट होता है, है ना, पवित्रता ही प्रकट होती है, खराई और चंगाई और हमारा मन प्रफुल्लित होता है ना। जब हम सत्य को स्वीकार करते हैं, जब सारे दरवाजे पाप में होता है और पाप से सारे दरवाजे बंद हो जाता है, हमें कहीं जीवन की है ना उजाला नजर नहीं आता, अंधेरा ही अंधेरा आता है ना। तो ऐसे कि जीवन भी है ना, जैसे ईश्वर का वचन है ना, उत्पत्ति नंबर एक, उत्पत्ति नंबर एक का एक में लिखा है कि धरती बेजान पड़ी थी और गहरे जल के ऊपर अंधेरा था और परमेश्वर का आत्मा उसके ऊपर मंडराता था। परमेश्वर ने वहाँ अंधेरा नहीं देखा, सीधे बोला क्या उजाला हो जाए तो सूरज बन गया ना। और सूरज बना, चांद तारे है ना, हवा, पूरा सृजन, सृष्टि का सृजन हार ने जो है सृजन सृजित कर दी ना, और हमें जीवन दिया ना, मन मंदिर हमें दिया और मन का मंदिर हमें दिया, क्योंकि परमेश्वर का मंदिर जो है संसार में कहीं है ही नहीं है ना। जो ईश्वर को जानता है, जिसकी पहचान ईश्वर से होगी, तो वो परमेश्वर के वचन, परमेश्वर अपना वचन सिखा देता है कि मेरा मंदिर संसार में है ही नहीं, मेरा मंदिर सिर्फ जो इंसान मैंने बोया है उसके मन और मंदिर में मैं विराजमान होता हूँ, उसके हृदय और कंठ में, और वो भी अधिकार सहित। ऐसा नहीं परमेश्वर जबरदस्ती नहीं करता, जबरदस्ती परमेश्वर करता ही नहीं है, है ना। परमेश्वर ने अधिकार दिया है ना मनुष्य को। जब मनुष्य की, जब जग जीवन की सृष्टि हुई है ना, सृष्टि को रचा गया है ना, और संसार को जब ईश्वर ने रचा तो अधिकार दिए ना, है ना, ऊपर स्वर्ग में, पृथ्वी में, तो पृथ्वी में अधिकार दिया मनुष्यों को कि सारी वस्तुओं पे मनुष्य का अधिकार रहेगा। जीव जंतुओं पर रेंगने वाले, जल में चलने वाले, छोटे बड़े सभी पे जो है मनुष्य का अधिकार रहेगा। जो धरती है, पृथ्वी है, इसमें मनुष्य का अधिकार है। बिना मनुष्य के अधिकार के यहाँ कुछ नहीं हो सकता और कोई कुछ कर भी नहीं सकता, क्योंकि परमेश्वर ने क्या है, एक तय समय सीमा की है ना। जैसे क्या है, समुद्र को उसकी सीमाओं में बाँध रखा है ना। कभी देखा आपने समुद्र में तूफान आया, बाढ़ आ गई? नहीं आई ना, है ना। या समुद्र भर गया हो, इतनी नदियाँ बह रही, कभी देखा आपने समुद्र भर गया? नहीं भरा ना। और अनंत जीवन से भर रहा है ना, अनंत काल से भर रहा है ना, है ना। तो ये विश्वास करने वाली बात है ना कि कैसा परमेश्वर होगा और कैसी उसकी बुद्धि होगी और कैसा है ना, है ना। और उस पर मान सम्मान और उस पर गर्व करना हमें चाहिए ना। ऐसे परमेश्वर का हमें मान सम्मान और बड़ाई, प्रशंसा, तारीफ जब हम करते हैं तो उसका जो है दिव्य गुण उसके जो, क्योंकि वो पवित्र है, खराई है ना, और उसके साथ है ना आनंद है ना। उसने उसने कहा भी है, उसने कसम खाई है और उसने प्रतिज्ञा की की है कि मेरे विश्राम में वो प्रवेश न करने पाएँगे। कौन? जो विश्वास नहीं करेंगे। विश्वास ही परमेश्वर का खुला दरबार है और विश्वास से ही परमेश्वर के विश्राम में प्रवेश किया जा सकता है। और जो विश्वास करता है वो परमेश्वर के विश्राम में प्रवेश करता है और परमेश्वर के विश्राम में आनंद, सुख, शांति, चिंता नहीं है, डिप्रेशन नहीं है, कुछ नहीं है वहाँ। सुख ही सुख है, आनंद ही आनंद है, महिमामय जीवन है और उद्धार का ना, और बहुत आयत का जीवन है ना, क्योंकि परमेश्वर की महिमा है ना, सत्य सनातन एक ही तो है, परमात्मा है ना। और हम मंदिरों में है ना, और रेत बजरी वाले मंदिरों में है ना, ऐसे गुफाओं में हम मन लगाएँगे तो कहाँ हमारा उद्धार है? नहीं है। हम तो यहीं है ना, छल में छला जा रहा है हमें को ना। मगर हम वो, उसने कहा मैं निराकार हूँ, ज्योति हूँ और तेरे में वास करता हूँ। जब इस बात में हम सत्य सनातन करते हैं और कोई ऐसे जन से जो परमात्मा के जानकार होते हैं ना, परमात्मा परमेश्वर के आशीषित होते हैं, परमेश्वर के चुने हुए लोग होते हैं, भविष्यवक्ता होते हैं, परमेश्वर की जो है वाट जो होते हैं उसमें परमेश्वर का अनुग्रह रहता है ना। और उनके द्वारा जब सच्चाई जीवन में आती है, परमेश्वर को हम स्वीकारते हैं अपने मन में, तो हमारा जीवन दुखों से ना जो है हट जाता है ना। जो दुखों में गिरा हुआ था वहाँ हमें सुख ही सुख नजर आना चाहिए। कष्ट कलेश, डिप्रेशन वगैरह, चिंता है, क्या खाऊंगा क्या नहीं हूँ, क्या सोऊंगा क्या, ये कुछ नहीं होता है ना, क्योंकि वो परमेश्वर का राज्य है। और जब परमेश्वर के राज्य में जो है हाँ ना प्रवेश किया जाता है विश्वास के साथ ना, क्योंकि उसने बोला है, है ना, जो विश्वास करेगा वही मेरे में प्रवेश करेगा, है ना। और जो नहीं करेगा वो तो हवा में उड़ जाएगा ना, ठर्रे में उड़ जाएगा ना। इसलिए परमेश्वर को जो ठर्रे में उड़ाते हैं, परमेश्वर उन्हें ठर्रों में उड़ा देता है ना। और जो विश्वास करता है, जो डरता है, हाँ कोई सृष्टि है, कोई चीज़ है जो क्या है, परमात्मा जो इस सृष्टि को चलाने वाला है। जब मैं परेशान था, दुखी था, लाचार था और गलत चीज़ों ने मेरा ऐसा, तो मैं बोलना चलना, मैं शरीर से भी क्षीण हो गया था और आत्मा से कमज़ोर बिल्कुल ना। आज परमेश्वर ने मेरे पे दया की। उस समय मेरे को ऐसे ही ऐसे मन में जब मैं रोता था, रात को सोता नहीं था, दिन को खाता नहीं था, है ना, तो ऐसे ही परमेश्वर पिता की सचमुच मन में ऐसे ख्याल आते, क्या इस संसार को, इस सृष्टि को, इतनी सुंदर सृष्टि ये बनी हुई है, क्या इसको गलत चीज़ें ही चलाती हुई है ना। मगर कहीं ना कहीं उस परमेश्वर ने मेरी बात को सुना है, अंदर से आत्मा से आवाज़ आई ना कि क्या, तो अंदर से आत्मा से आवाज़ आई कि नहीं, इस सृष्टि सत्य सनातन धार्मिकता पे टिकी हुई है ना। इसकी नींव जो है सत्य ने डाली है, सनातन ने डाली है, पवित्रता ने डाली है, धर्मात्मा ने डाली है, सत्य ने डाली है ना। और जब ऐसे मन से विचार आया तो ईश्वर ने कहीं ना कहीं मुझे अपने अभिषिक्त भेजे और मुझे अपना वचन दिया। और मैंने उसे जब स्वीकार, जब सारे दरवाजे बंद हो गए थे, कहीं कोई आस नहीं थी ना, जिन पे मैं आश्रित लगा था उन्होंने भी छोड़ दिया था ना, है ना। मैं एक निजी सत्संग से भी था ना, मैं वहाँ पे भी था, मगर कुछ फ़ायदा नहीं हुआ उसका। इतना ही फ़ायदा हुआ कि कुछ रीति रिवाज वहाँ पे सीखे गए ना, परमेश्वर के न्याय ना, सत्य दनाए ना, पर अपनाए नहीं होंगे ना। और इसीलिए क्या है, और जब मैं सत्य परम परमेश्वर को जाना ना, परम गुरु को जब मैंने प्राप्त किया, परम गुरु शरीर नहीं होता, वो आत्मिक होता है। आत्मिक मतलब आत्मा से, वो आत्मिक आंखें खोलता है, क्योंकि आत्मिक आंखें वही खोल सकता है जो आत्मिक होता है ना। और सिर्फ क्या करता है, अपना अभिषिक्त भेजता है, है ना, जिसे वो आशीषित करता है, जिसने उसने चुना हुआ है, उसे सिद्ध किया है, वो एक तरफ से परमेश्वर का गुप्तचर होता है ना। जैसे हम सरकारी नौकरियां होती हैं ना, और उसमें क्या है, गुप्तचर चलते हैं ना, है ना, सीबीआई चलती है, है ना, कई ऐसे है, आईबी चलती है ना, अंदर ही अंदर इंटेलिजेंस ही चलती रहती है ना। तो वो भी एक बुद्धिमत्ता है ना, इंटेलिजेंस ना, वो भी एक क्या है, बुद्धिमत्ता है, जो क्या है, आत्मिक है। और वो आत्मिक आंखें आत्मिकता से ही खुली जाती है ना। तो वो अभिषिक्त भेजते हैं, और जिसको चाहता है वो, क्योंकि अभिषिक्त भी विनती और प्रार्थना परमेश्वर से करता है कि मुझे पता कौन सा मुझे कार्य करना है ना, किसके पास मुझे जाना है, है ना, वो परमेश्वर से विनती और प्रार्थना करते हैं, क्योंकि परमेश्वर ने उसे कार्य दिया ना, है ना। और परमेश्वर उसे बताता है, और जिसको चुनना है परमेश्वर ने, है ना, जो परमेश्वर के क्या है लिए क्या उतावला है ना कि हाँ मुझे ईश्वर कहीं ना किसी किसी ना किसी रूम में भी दिख जाए ना, अब मैं ईश्वर को जानूँ तो क्या है, वहाँ से भी प्रार्थना हो रही है, और यहाँ से अभिषिक्त भी ना परमेश्वर से मांग रहा है कि परमेश्वर पिता मुझे नया खेत दे, है ना, मुझे चुन कि जिसको तो चुनना चाह रहा मेरे जरिए ना, तो वो भी विनती और प्रार्थना करता है। और उधर वो भी क्या है जिसको परमेश्वर की भूख है और अंधकार ही अंधकार जिसके जीवन में कहीं उजाला, जीवन खतरे में, प्राण खतरे में, शरीर खतरे में और परिवार खतरे में है ना, आत्महत्या को बिल्कुल तैयार है, है ना। तो परमेश्वर उसकी भी सुनते हैं ना, क्योंकि दोनों तरफ क्या होती है ऐसी ना परमेश्वर की है ना विनती और प्रार्थनाएं हो रही ना, और परमेश्वर फिर अपने अभिषिक्त को वहाँ भेजता है, दिखाता है उसे, जा वहाँ पे जा और वहाँ पे मेरा वचन बोल, है ना। और परमेश्वर उसे बताता है, सिखाता है किस हिसाब से जाना है, किस हिसाब से बात करनी है, क्योंकि उसके पीछे भी तो कई चीज़ें हैं ना जो परमेश्वर का अभिषिक्त है ना, और उसकी सुरक्षा में परमेश्वर अपने स्वर्गदूतों को भेजता है ना, है ना। ये दाऊद की घराने की कुंजी ऐसे थोड़ी परमेश्वर रखता है किसी के कंधे पे, उसी के कंधे पे रखेगा जो परमेश्वर के लिए खरा उतरेगा ना, परमेश्वर के कार्यों के लिए ना। तो परमात्मा तेरा धन्यवाद। परमात्मा परीक्षा न लें और सहज रूप में कार्य कराएं ना, और परमेश्वर सचमुच वही कार्य कराते हैं हमसे। वो जानते हैं मेरा बच्चा कितना करेगा ना, कितनी इसकी सामर्थ्य है ना, वो, वो ऐसी परीक्षा भी नहीं लेता। वो क्या है, सिर्फ मन का भाव देखता है, परीक्षा भी नहीं लेता, वो मन का भाव देखता है ना। सहज ही सहज में बहुत कुछ है ना परमात्मा ऐसा। और क्या इधर विनती प्रार्थना वो करता है, अभिषिक्त करता है, उधर परमेश्वर के चाहने वाला जो परमेश्वर की भूख रखते हैं ना, है ना, परमेश्वर की प्यास रखते हैं, परमेश्वर को अपने जीवन में, है ना, वो कहते हैं ये जीवन दिया और मैंने कुछ नहीं किया, है ना, और सचमुच परमेश्वर फिर उसे चुनते हैं ना, फिर वो अभिषिक्त जाता है, है ना। और इसीलिए तो कहते हैं कि मेहमान का ना आदर सम्मान जरूर करना चाहिए ना, किसी भी अजनबी आदमी को ऐसा नहीं करना चाहिए ना, है ना। मान सम्मान के साथ अगर तुम्हारे डेरे पे तेरे साथ कोई आ चुका है तो उसके मान सम्मान हो सकता है वो परमेश्वर का दूत हो, है ना, गुप्तचर हो, है ना, परमेश्वर का राजकुमार हो, राजकुमारी हो, और वो आपको आशीष करने आई है ना। तो ऐसे हम क्या आता है, इसीलिए कहते हैं पुराने हमारे लोग क्या कहते थे, हमारे लोग कहते थे कि जो भी मेहमान आता है वो ईश्वर का रूप होता है ना, इसीलिए कहते थे ना। आज ये बातें सत्य होती कि जो पुरानी जो रीति रिवाज चला हुआ है वो अच्छा था, गलत नहीं था ना। आज हम जो है मॉडलिंग दुनिया में है और हम इन चीज़ों को, है ना, कोई कहता स्वर्ग नहीं होता, नर्क नहीं होता, ऐसा कुछ नहीं है, कोई देवी नहीं, कोई देवता नहीं, भगवान नहीं है ना, सब कुछ होता है, मगर सबका ऊपर एक प्रधान होता है परमेश्वर, है ना।
परमात्मा ना, तो परमात्मा जिसे बोला गया है ना, वो भी क्या है, परम अपने पिता की भक्ति, परमात्मा भी परमेश्वर की भक्ति करता है ना, क्योंकि एक के ऊपर एक है ना, है ना। और ऐसे ही क्या है, जैसे हमारे दादा हुए, परदादा हुए, हमारे पिताजी हुए, हम हुए, हमारे बच्चे हुए, आगे उनके बच्चे होंगे। एक क्या चल रहा है, सिस्टम चल रहा है ना, सिस्टम चल रहा है ना। ऐसे ही क्या है, परमेश्वर है, परमात्मा है, और है ना, और आप लोग हैं, हम लोग हैं, भविष्य वक्ता है, है ना। ऐसे विश्वास जो करता है और उस निराकार ज्योति का आश्रय जो लेता है और उसको अपने जीवन में सर्वोच्च स्थान देता है, है ना, भेंटा देता है और आदर सम्मान। पहले भी जब हम नई नई चीज़ें घर में, हमारे घर में आती थी, फसल होती थी, है ना, छः महीने में फसल होती थी, ककड़ी मुंगरी होती थी, है ना, और कोई भी चीज़ होती थी ना, ऐसे तो हम क्या करते थे, सबसे पहले क्या करते थे, चढ़ावा करते थे ना, कि हाँ मेरे घर में जो है नई फसल आ रखी है तो सबसे पहले मैं अपना ईश्वर को दूँ ना, है ना। एह यही तो रीति हमने सीखनी होती है। तो ये हम अपने परमेश्वर की नियत करते हैं, उस परमेश्वर के, और नहीं कोई परमेश्वर कई बीच में बन जाते हैं, मैं परमेश्वर हूँ, वो नहीं, उसने श्रद्धा से जिसने जीवन दिया है, है ना, जिसने मेरे शरीर को रचा है, है ना, जिसने मुझे मनुष्य तन दिया है, जिसने मेरे लिए धरती और आकाश रची है, है ना, ऐसे परमेश्वर को ना, जो मेगा और ओमेगा है ना, जो अंत जीवन भी है और अंत भी है ना, और वो निर्माण करता है ना, हमें चुनता है ना, है ना, हमको चुनता है और हमारा हमें अनंत जीवन देता है, है ना। और हमारे जीवन में जल की नदियाँ, जीवन जल की नदियाँ, आनंद सुख शांति की नदियाँ जो क्या है बहता है ना, उत्साह उमंग ना, ऐसा ना परमात्मा का, तो ऐसे वो परमेश्वर है। तो धन्यवाद आज के लिए इतना कि सचमुच जब हम इन वचनों पे चलते हैं, इनको विश्वास से स्वीकारते हैं कि जैसे यशायाह में लिखा है, मैं तुमसे सच कहता हूँ, जो कुछ तुम पृथ्वी पर बांधोगे वो स्वर्ग में बंधेगा और जो कुछ तुम पृथ्वी पर खोलोगे वो स्वर्ग में खुलेगा। ये सच है। जिसने विश्वास के साथ ये विनती और प्रार्थना इन वचनों को पहचानना और इनको समझना और बोलना और विश्वास करना सीख लिया है, तो सचमुच जो है, जो तुम पृथ्वी में जिसके ऊपर आशीष, ये खोलना और बंद करने का मतलब क्या है? ये खोलने और बंद करने का मतलब है जिसको तुम आशीषित कर दोगे, जिसको तुम भविष्यवाणी कर दोगे कि हाँ जा तू बहुत अच्छा हो गया ना, अब बोलते नहीं बच्चों को लिए बहुत तेरा मन पढ़ाई में बहुत अच्छा, तो वो अच्छा हो जाएगा ना, है ना। उसके लिए क्या करते हैं, आपने खोल दिया ना, आपका चलना बोलना उठना बैठना। इसीलिए तो मुंह की चौकसी बोली जाती है ना, मुंह की चौकसी। मुंह की चौकसी का मतलब होता है जो अपने मुंह की चौकसी करता है, सोच समझ के बात बा-, बोलता है, तो ये मुंह ही तो है जिसमें मृत्यु और जीवन है ना। आप इस मुंह से अपना जीवन भी बना सकते हैं, आप इस मुंह से अपने लिए मृत्यु भी चुन सकते हैं। तो जो अपने मुंह पे कंट्रोल रखता है, है ना, और परमेश्वर नियत शब्दों को निकालता है, है ना, बोलता है, क्योंकि बोलने वाला परमेश्वर है ना। जब आपने सत्य को ग्रहण कर दिया तो फिर आपसे सत्य बोला जाएगा, आपसे झूठ नहीं बोला जाएगा फिर ना। और आप ऐसे करना भी नहीं है ना, क्योंकि इसका परिणाम भी गलत होता है ना, है ना, क्योंकि वो तो सत्य है, उसको तो ऑर्डर चाहिए ना, वो तो वचन सुनता है ना, और वचन सुनने के बाद वो काम करता है। तो ऐसा परमेश्वर है, है ना। तो ऐसे जब हम आशीषित करते हैं अपने घर में, अपने बच्चों पे, अपनी मिसिस पे, है ना, अपनी परिवार में माता पिता पे, भाई बहनों पे, उनको अच्छा बोलते हैं, उन्हें आशीष करते हैं, उनके ऊपर भविष्यवाणी करते हैं, बोलते हैं आप ईश्वर के जन हो, है ना, और ईश्वर की क्या है, शोल्डर हो। और जिसका, जिस पलटन का जो है कमांडेट परमात्मा, परम आत्मा होगा तो वो पलटन कैसी होगी, है ना, चुस्त दुरुस्त ना, तेज कार्यों में ना, तो ऐसा तेज मन होना है ना, तो ये है। तो जो तुम स्वर्ग में खोलोगे, पृथ्वी में खोलोगे स्वर्ग में खुल जाएगा। आप अपनी उन्नति तरक्की अपने लिए आशीषित मांग सकते हो ना। तो ये इन वचनों पे, और हर एक वचन जो है परमात्मा हर एक मन से, है ना, कहीं कहीं तरह से एक ही वचन को कहीं कहीं तरह से सिखाता है। ऐसे मत्ती दस उन्नीस में लिखा है, देखो मैंने तुम्हें सांप और बिच्छुओं को रौंदने का और शत्रु की सारी सामर्थ्य पर अधिकार दिया है, और किसी वस्तु से तुम्हें कुछ हानि न होगी, है ना। तो सांप और बिच्छू ऐसी चीज़ें हैं, गंदी चीज़ें हैं ना, क्योंकि सांप और बिच्छू गंदी चीज़ें हैं इसलिए कि इन्हें परमेश्वर ने श्रापित किया है ना। जब आदम और हवा ने पाप किया ना, है ना, तो हवा ने आदम और परमेश्वर ने जब उनको बोला आदम क्या किया तुमने, है ना, तो हवा भी, हवा आदम ने कहा कि हवा ने मुझे फल खिलाया। तो हवा को बोला कि तेरे को बोला था कि मतलब जो है उस फल को मत छेड़ना, है ना, मैंने तुम्हें सिरजा है, तुम आज्ञाओं का पालन, है ना। तो हवा ने भी क्या अपना छुड़ाने के लिए कि सांप ने मुझे भरमाया, अब सांप को बोला तूने ऐसा क्यों किया? तो सबसे पहले जो है सांप को जो है दंडित किया गया ना, ईश्वर ने उसको श्राप दिया है ना, दंड किया कि तू कुचला जाएगा ना मनुष्यों के, है ना, तो रौंदा जाएगा और कुचला जाएगा, है ना। तो इसलिए परमेश्वर ने जो है वचन दिए है ना उन पे सारी सामर्थ्य पे, और ऐसे हवा को भी दिया और आदम को भी पाप करने के बाद भी उनसे परमेश्वर ने क्या सोचा कि इनका भला हो जाए, है ना, और परमेश्वर ने उन्हें तो उनके द्वारा फिर दूसरा, है ना, दूसरा आदम परमेश्वर ने पैदा भेजा पृथ्वी पे ना। और जो है सांप को भी दंडित करने के बाद सांप को भी ये बोला गया ना कि जैसे तूने स्त्री को मेरे लिए, है ना, चुना है, मैं इसी स्त्री को जो हूँ, है ना, इसी स्त्री से मैं संसार का बचाऊंगा ना। तो परमेश्वर का वचन है हमें बचाना, है ना। और वो तभी बचाएगा जब हम क्या है उसको अपने जीवन में आमंत्रित करेंगे ना, आमंत्रित करते हैं ना, अधिकार, है ना, ऐसा। तो स्त्री के ही कुंवारी कन्या से देखो, है ना, ईश्वर ने अपने पुत्र को जन्म दिया और जन्म देने के बाद जो है, है ना, उसके द्वारा चिन्ह चमत्कार हुए, है ना, और उसने जो है उस पाप को ख़त्म करने के लिए, है ना, अपना जीवन दिया ना। मृत्युंजय, मृत्युंजय मृत्यु में से जी कर उठा और परमात्मा बना। तो ऐसा सामर्थ्यवान परमेश्वर है। आज के लिए, है ना, इतना ही, है ना। और मैंने आज के दिन तुम्हें जातियों और राज्यों पर अधिकारी ठहराया है, उन्हें गिराने ढा देने के लिए, नाश करने, काट डालने के लिए, या उन्हें बोन बनाने रोपने के लिए। तो परमेश्वर का जो वचन आत्मा की तलवार जब लेता है इंसान तो, है ना, स्वीकारता है और विश्वास के साथ वचन बोलता है और ईश्वर के, है ना, और फिर विश्वास करता है, तो क्या है फिर ऐसा होता है ना कि जो गलत चीज़ों का गढ़ होता है वो टूट जाता है ना, है ना। आप पे वो सामर्थ्य है कि जब आप विनती और प्रार्थना करते हैं तो स्वर्ग और पृथ्वी हिल जाती है ना, क्योंकि जो हमारा यो युद्ध मल युद्ध है ना, और ये मल युद्ध परमेश्वर हमारे द्वारा लड़ता है ना, है ना, हमारे द्वारा जब हम वचन बोलते हैं ना। और सचमुच ये हमारा मल युद्ध है। और ये इसमें जो हम जो है आकाश में जो गलत चीज़ें हैं, अंधकार के हाकिम है, है ना, उनसे हमारा युद्ध होता है, इनसे हमारा युद्ध हमारा परमेश्वर हमें जिताता है जब हम वचन बोलते हैं ना। तो ऐसा परमेश्वर, और सचमुच हम विजयी हुए और अथ्यावत रहते हैं ना। परमात्मा तेरा धन्यवाद। तो ऐसे पिता आज के लिए इतना ही। और सचमुच वचन परमेश्वर का जीवन है, है ना, पर बस परमेश्वर के वचन हमारा जीवन है ना। और जब हम इनको स्वीकारते हैं और विश्वास करते हैं तो हमारे जीवन में एक नई रोशनी, नई उमंग, नई तरंग, क्योंकि परमेश्वर का वचन ना, परमेश्वर का वचन तेरे पाँव के लिए दीपक, तेरे मार्ग के लिए उजाला, और परमेश्वर के प्रकाशन से जीवन में प्रकाश होता है ना, है ना। आज न इंसान जो है भ्रम भ्रांति अंधकार से दूर हो जाता है ना, और सत्य सनातन उसके पास आता है, धर्मात्मा उसके पास आता है, बुद्धि जो बहन है वो उसके पास आ जाती है ना, बुद्धि न, और बुद्धि ऐसी चीज़ है, बुद्धि को हमेशा ना, बुद्धि को बहन मानकर, है ना, है ना, गुरु के नाम से बुद्धि को बहन मानकर और बुद्धि को जो तवज्जो देता है तो जो पराई स्त्री है उसकी चिकनी चुपड़ी बातों से भी आप बच जाते हैं ना, है ना। तो ऐसे पराई स्त्री से कब बचता आदमी, जब उसके बुद्धि होती है ना। अरे बुद्धि का हमेशा जिसने ना, तो परमेश्वर ऐसा महान है कि हर एक चीज़ से हमें बचाता है ना, जीवन से हमें जीवन देता है, क्योंकि परमेश्वर ने कहा तो बहुत आयत का जीवन जिएगा ना। और परमेश्वर ने बोला है ना, तुझे चुनना पड़ेगा, मैं तेरे सामने मृत्यु और जीवन को रखता हूँ, और तुझे जीवन को ही चुनना रख पड़ेगा ना, जिससे तेरा वंश जीवित रहे, तेरा है ना वंश बिरादरी जीवित रहे, और तेरे अपने परमेश्वर को जो है वो जाने, उसकी सामर्थ्य को, उसके गुणों को, उसकी समृद्धि को वो पाए, क्योंकि मैंने बनाया उनके लिए ना, है ना। तो ऐसे तो परमेश्वर हमारे कंधे पे ऐसे सुख शांति आनंद का रख देता है। तो ठीक है, आज के लिए इतना ही। आशा है कि आपको वचनों से और परमेश्वर के वचन में आपका मन अच्छा हुआ होगा, उत्साहित ये होंगे, परमेश्वर के लिए आपका मन और ताज़ा हुआ होगा ना। सचमुच वो परमान है, परमेश्वर है, महान है, दयाकारी है, क्षमाकारी। वो पाप को उसने वैश्याओं को भी जो है, है ना, तारा है। उसने चोर को सबसे पहले अपने साथ, वो जो चोर थे वो अपने साथ स्वर्ग में ले गया ना। ऐसा वो परमेश्वर है। वो नहीं देखता, वो सिर्फ मन देखता, वो ते नहीं देखता तूने पाप किया, तूने पुण्य किया, वो तो सिर्फ ये देखता है मन, है ना। चोर जब ईश्वर के ना लटकाए गए थे तो वो उससे प्रार्थना विनती कर रहे थे ना कि परम हमने तो गलती की है, पर हम तेरे को स्वीकार करते हैं कि तू जो है परमात्मा है ना, ईश्वर का पुत्र है और ईश्वर द्वारा बनाई योजनाओं पे तूने कार्य किया, हमें मत भूलना। और उनका प्रेम ईश्वर ने सुना है ना। और सचमुच जब वो तीन दिन तीन रात पृथ्वी के गर्भ में रहा तो उसने गर्भ भी फाड़ दिया ना, पृथ्वी का नर्क फाड़ दिया उसने, और साथ में लेकर जो है उनको लेके चल के वो ऊपर ऊपर तीसरे स्वर्ग रोक रुके ना, अपने पिता के पास राइट हैंड में जा बैठा ना। और परमेश्वर ने उसे सारे अपनी सामर्थ्य उसे दे दी ना। और आज हम उसके नाम से उस परमात्मा परम आत्मा, उस परम आत्मा को हम स्वीकार करते हैं और उसको विनती और प्रार्थना और उसके नाम से हम परमेश्वर पिता का धन्यवाद देते हैं तो हमारा जीवन आनंदमय हो जाता है ना। कहीं कोई घटी नहीं, कोई कमी नहीं। और परमात्मा अपनी गहना हमारी घटी कमी को भी क्या है पूर्ण कर देता है, हमारा समृद्ध कर देता है, सुख शांति आनंदमय जीवन परमात्मा में दे चुका है। तो पिता तेरा धन्यवाद।